राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह, बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। आज हम वैशाख मास के बड़े सोमवार की कहानी सुनने जा रहे हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें ताकि उन्हें भी वैशाख मास के बड़े सोमवार की कहानी सुनने का पुण्य फल प्राप्त हो। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। आइए अब हम वैशाख मास के बड़े सोमवार की कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक ब्रह्मदत्त शर्मा नाम का ब्राह्मण अपने परिवार वालों के साथ रहता था। वह ब्राह्मण वेद शास्त्र का ज्ञाता, दयावान, क्षमावान, धनवान व धार्मिक प्रवृत्ति का था। वह ब्राह्मण बंधु बांधवों से युक्त था। उस ब्राह्मण की एक बड़ी ही रूपवान, गुणवान व पतिव्रता स्त्री थी। उस ब्राह्मण को कोई दुख नहीं था, परंतु उस ब्राह्मण को एक ही दुख था कि उसे कोई संतान नहीं थी। इसलिए वह ब्राह्मण संतानहीन होने के कारण बहुत दुखी रहता था। उस ब्रह्मदत्त ब्राह्मण ने संतान की प्राप्ति के लिए अनेक प्रकार के यज्ञ, हवन, दान, पुण्य आदि सभी कर्म करे। जब वृद्धा अवस्था के आने पर भी उसे कोई संतान नहीं हुई तो वह ब्राह्मण मरने के लिए घर से बिना बताए घनघोर वन में चला गया। वन में जाकर अन्न व जल त्याग कर कठोर तपस्या करने लगा। इस तरह उसे कई दिन बीत गए। वह ब्राह्मण जिस वन में तपस्या कर रहा था उस वन में भगवान महादेव व माता पार्वती जी अक्सर भ्रमण करने के लिए आया करते थे। तब उस ब्राह्मण की कठोर तपस्या को देखकर भगवान वहीं ठहर गए। सब पर दया करने वाले भगवान महादेव व माता पार्वती की नज़र जब उस ब्राह्मण के ऊपर पड़ी तो उन्होंने वृद्ध दंपति का वेश बनाकर उस ब्राह्मण के पास गए और ब्राह्मण से पूछने लगे कि हे ब्राह्मण, तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, क्यों चिंतित हो, क्यों इस निर्जन वन में इतना कठोर तप कर रहे हो? तब वह ब्राह्मण बोला कि मैं ब्रह्मदत्त नाम का ब्राह्मण हूँ, मुझे किसी चीज की कोई कमी नहीं है, लेकिन संतान न होने के कारण मैं महान कष्ट भोग रहा हूँ। तब वृद्ध दंपति वेश में भगवान महादेव व माता पार्वती जी बोले कि हे ब्राह्मण, हम दोनों पति पत्नी तीर्थ यात्री हैं। हम तुम्हें आज संतान देने वाले व्रत का पूरा विधान बताते हैं। तुम वैशाख मास के प्रत्येक सोमवार का व्रत करो। पूरे वैशाख मास में ब्रह्मचर्य का पालन करो।
और पूरे बैसाख मास में भगवान महादेव व माता पार्वती जी का पूजन करो, एक समय भोजन करो। हे ब्राह्मण, तुम यह व्रत अपनी पत्नी के साथ मिलकर करो, तुम्हें औलाद सुख अवश्य मिलेगा। हे पुत्र, तुम वापस अपने घर जाओ। यह कहकर भगवान महादेव व माता पार्वती जी अंतर्ध्यान हो गए। तब वह ब्रह्मदत्त ब्राह्मण वृद्ध दंपति के कहे अनुसार अपनी पत्नी के साथ बैसाख मास के बड़े सोमवार के व्रत करने लगा। ब्रह्मदत्त ब्राह्मण पूरे बैसाख मास में प्रातःकाल उठकर तालाब पर स्नान करता, फिर अपनी पत्नी के साथ भगवान महादेव व माता पार्वती जी का पूजन करता और उसके बाद बड़पीपल और आंकड़े के पेड़ को सींचता और पूजा करता। इस तरह ब्रह्मदत्त ब्राह्मण अपनी पत्नी के साथ बैसाख मास के प्रत्येक सोमवार का व्रत करने लगा। इस तरह पूरा बैसाख मास बीत गया। तब एक दिन वह ब्रह्मदत्त ब्राह्मण तालाब पे स्नान करके भीगे वस्त्रों में खड़ा ही था कि तभी तालाब के पास एक मगरमच्छ बैठा हुआ था, जो कि अत्यंत भूखा था। उस मगरमच्छ ने जैसे ही ब्रह्मदत्त ब्राह्मण को देखा तो वह ब्राह्मण को खाने के लिए उसके ऊपर झपटा। तभी ब्रह्मदत्त ब्राह्मण के हाथ से जल का लोटा उस मगरमच्छ के ऊपर गिर गया। जैसे ही लोटे का जल मगरमच्छ के ऊपर गिरा तो उस मगरमच्छ ने दिव्य देह धारण कर ली और वह हाथ जोड़कर ब्रह्मदत्त ब्राह्मण के सामने खड़ा हो गया और ब्राह्मण से कहने लगा कि हे ब्राह्मण, आज आपके दर्शन पाकर मैं धन्य हो गया। हे ब्राह्मण देव, मैं कई जन्मों से मगरमच्छ की योनि में पड़ा कष्ट भोग रहा था। आज आपके हाथ से जल गिरने से मैं मगरमच्छ की योनि से मुक्त हो गया और आज मेरा उद्धार हो गया और मुझे पूर्व जन्म की सभी बातों का स्मरण भी हो आया। हे ब्राह्मण देव, पूर्व जन्म में मैं बड़ा ही पापी, दुष्ट, दुराचारी शिकारी था। मैंने बैसाख मास में अनेक जीवों की हत्या करी। उस पाप दोष के कारण मैं इस जन्म में मगरमच्छ बना। आज आपके दर्शन मात्र से मेरा उद्धार हो गया। हे ब्राह्मण देव, आपने ऐसा कौन सा पुण्य कर्म किया जिसके कारण मुझे मगरमच्छ की योनि से मुक्ति मिल गई? हे ब्राह्मण देव, आप अपने उस पुण्य का फल मुझे दे दीजिए ताकि मुझे मुक्ति मिल जाए। तब उस ब्रह्मदत्त ब्राह्मण ने उसे अपने बैसाखी सोमवार के व्रत का फल उस मगरमच्छ को दे दिया, जिससे वह मगरमच्छ दिव्य देह धारण करके और ब्राह्मण को प्रणाम करके शिवलोक को चला गया। उसके बाद जब दोबारा बैसाख का महीना आया तब उस ब्रह्मदत्त ब्राह्मण ने वापस अपनी पत्नी के साथ बैसाखी सोमवार का व्रत किया, जिसके पुण्य प्रताप से उस ब्राह्मण की पत्नी को सुंदर तेजस्वी पुत्र पैदा हुआ। तब उस ब्रह्मदत्त ब्राह्मण ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी वैशाख मास के बड़े सोमवार का व्रत करें, भगवान महादेव व माता पार्वती जी का पूजन करें और पूरे वैशाख मास में बड़ पीपल और आंकड़े के पेड़ की पूजा करें, जिससे कि निसंतानों को संतान सुख मिलता है। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको वैशाख मास के बड़े सोमवार की कहानी सुनाई। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।